73 सीटों का रिकॉर्ड तोड़कर 80 की 80 सीटों पर कमल खिलाएंगे क्या? श्रद्धेय बाबूजी को इससे बड़ी श्रद्धांजलि कोई नहीं हो सकती।
2024 के चुनावी दंगल से पहले पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह की दूसरी पुण्यतिथि पर Aligarh में बीजेपी के दिग्गजों का ये जमावड़ा है, जिसके मायने बेहद महत्वपूर्ण हैं। यूं समझ लीजिए, कल्याण सिंह है बहाना, 2024 है निशाना। मौके की इस नजाकत पर Amit Shah ने पिछड़ों से लेकर राम मंदिर तक हर मुद्दे को उठाते हुए याद किए कल्याण सिंह।
जब बाबूजी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने तब इन्होंने तीन चीजों पर लक्ष्य दिया था। सबसे पहला श्री राम जन्मभूमि आंदोलन को गति देना, दूसरा गरीब कल्याण के भारतीय जनता पार्टी के विचार को जमीन पर उतारना और तीसरा सामाजिक सद्भाव बिगाड़े बगैर, जातिवाद को उकसाए बगैर करोड़ों करोड़ों पिछड़ा समाज के लोगों का कल्याण। आज मुझे बड़ा हर्ष है, ये तीनों कामों को नरेंद्र मोदी जी आगे ले जा रहे हैं। भाइयों बहनों और युवाओं, 2024 में चुनाव आने वाला है। आप बताइए, 73 सीटों का रिकॉर्ड तोड़कर 80 की 80 सीटों पर कमल खिलाएंगे क्या? अरे हम सब जोर से बोलिए, खिलाएंगे। श्रद्धेय बाबूजी को इससे बड़ी श्रद्धांजलि कोई नहीं हो सकती। मित्रों,
कल्याण सिंह की इस पुण्यतिथि को Hindu gaurav diwas नाम दिया बीजेपी ने। Aligarh के नुमाइश ग्राउंड में सजे पंडाल में cm yogi adityanath, गृह मंत्री Amit Shah से लेकर यूपी और केंद्र के करीब 30 से ज्यादा मंत्रियों ने शिरकत की। इस शक्ति प्रदर्शन का संदेश यही है, 2024 में बाकी न रहे कोई कोर कसर।
आने वाले 2024 में उत्तर प्रदेश की 80 की 80 सीटें हम प्रधानमंत्री मोदी जी के झोली में डालकर उनको पुनः एक बार पूर्ण बहुमत के साथ देश का प्रधानमंत्री बनाएंगे, प्रधान सेवक बनाएंगे। बाबूजी के स्मरण करते हुए हम ये पक्का इरादा, पक्का संकल्प लेके जाएं कि पुनः एक बार प्रधानमंत्री मोदी जी को इस देश का प्रधान सेवक बनाना है।
हिंदुत्व के साथ साथ ओबीसी के बड़े चेहरे रहे हैं कल्याण सिंह। वहीं Aligarh के साथ साथ बुलंदशहर, कासगंज, एटा और आसपास के जिलों की 7 सीटों पर लोधी समाज के वोटर्स का बड़ा वर्चस्व है। ऐसे में बीजेपी की कोशिश इस दूसरे पिछड़े वर्ग को मजबूती से जोड़ने की है। यानी Aligarh से निकला संदेश पश्चिम के साथ साथ बाकी जिलों तक भी जरूर जाएगा, क्योंकि करीब 4.9% वाला लोधी वोट पश्चिम से लेकर बुंदेलखंड तक वर्चस्व रखता है।
आज अयोध्या में जहां भगवान राम का भव्य मंदिर बन रहा है, वहीं काशी में काशी विश्वनाथ धाम, ब्रज तीर्थ का विकास और विकास की वे सभी बड़ी परियोजनाएं जिनके बारे में कभी सोचा ही नहीं था, लेकिन आज वे मूर्त रूप लेती हुई दिखाई देती हैं।
मंडल कमंडल के पोस्टर बॉय रहे कल्याण सिंह को शिद्दत से याद करने के कई कारण हैं। 2024 के चुनाव से पहले ही भव्य राम मंदिर आकार लेगा। उससे पहले राम मंदिर आंदोलन के पुरोधा की Hindu gaurav diwas वाली पुण्यतिथि बेहद अहम है। वहीं Aligarh के मंच से हरिगढ़ का नाम उछालकर केशव प्रसाद मौर्य ने जय श्री राम का नारा लगाते हुए याद किए कल्याण सिंह।
आज ये संकल्प लेकर के जाइए, तीसरी बार माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड बहुमत वाली सरकार बनाने के लिए उत्तर प्रदेश की 80 की 80 लोकसभा सीटों को जिता करके, कमल खिला करके बाबूजी को सच्ची श्रद्धांजलि देंगे और दोनों हाथ उठा करके बोलिए जय श्री राम। अरे हरिगढ़ वालों, जरा और जोर से बोलिए जय श्री राम।
वहीं 2024 के चुनाव से पहले हिंदू, हिंदुत्व और राम मंदिर सरीखे मुद्दों को धार दे रही बीजेपी पर विपक्ष कह रहा है इंडिया वाले गठबंधन की ये घबराहट है। बहरहाल 2024 की चुनावी बिसात पर जहां विपक्ष अपने इंडिया वाले गठबंधन के जरिए जोश दिखा रहा है, अगली मीटिंग में विपक्षी गठबंधन का नया लोगो भी जारी होगा। वहीं कल्याण सिंह की पुण्यतिथि पर बीजेपी के शक्ति प्रदर्शन ने भी 2024 के इरादे जाहिर कर दिए हैं। ऐसे में सवाल ये है, क्या कल्याण सिंह करेंगे 2024 में बीजेपी का कल्याण?